आज priyanka gandhi गुजरात के वलसाड पहुंची थी और वहीं उन्होंने एक जनसभा को संबोधित किया और वहीं जनसभा को संबोधित करने के बाद उन्होंने अपने ट्विटर एक्स पर एक ट्वीट किया है और वहीं ट्वीट करते हुए उन्होंने देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर निशाना साधा है। दरअसल उस ट्वीट में उन्होंने क्या कुछ लिखा है, पहले हम आपको वो पढ़कर सुनाते हैं। priyanka gandhi ने ट्वीट करते हुए लिखा है कि हद से ज्यादा बेरोजगारी, महंगाई, भ्रष्टाचार और आर्थिक संकट देश की जनता के साथ अन्याय है। इस अन्याय को देखते हुए कांग्रेस पार्टी न्याय पत्र लाई है ताकि जनता को न्याय मिले, युवाओं को 30 लाख नौकरी, महिलाओं को नौकरियों में 50% हिस्सेदारी, गरीब महिलाओं को सालाना 1 लाख रुपया, किसानों को एमएसपी, दलितों, पिछड़ों और आदिवासियों को जनसंख्या के मुताबिक हिस्सेदारी। देश भर में कांग्रेस के न्याय पत्र को लेकर जबरदस्त उत्साह है और जनता कांग्रेस की सरकार बनाने जा रही है। आज गुजरात के वलसाड में अपनी बहनों और भाइयों को संबोधित किया। तो जैसा कि आज priyanka gandhi गुजरात पहुंची थी और वहीं गुजरात पहुंचने के बाद उन्होंने एक जनसभा को संबोधित किया और जनसभा को संबोधित करने के बाद अपने ट्विटर एक्स पर ट्वीट करते हुए उन्होंने लिखा है कि देश भर में जिस तरीके से अभी बेरोजगारी है, महंगाई है, भ्रष्टाचार है, वह देश की जनता के साथ अन्याय है और वहीं देश की जनता के साथ जो अन्याय हो रहा है उसको लेकर अब कांग्रेस न्याय पत्र लेकर आई है और उस न्याय पत्र में अब बिल्कुल भी देश की जनता के साथ अन्याय नहीं होगा। दरअसल उस न्याय पत्र की वजह से अब युवाओं को नौकरी मिलेगी, युवाओं को 30 लाख नौकरी मिलेगी, महिलाओं को नौकरियों में 50% हिस्सेदारी मिलेगी, गरीब महिलाओं को सालाना 1 लाख रुपया मिलेगा, किसानों को एमएसपी, दलितों, पिछड़ों और आदिवासियों को उनके जनसंख्या के मुताबिक उनकी हिस्सेदारी मिलेगी। और देश भर में कांग्रेस के न्याय पत्र को लेकर जबरदस्त उत्साह है और जनता कांग्रेस की सरकार बनाने जा रही है। तो जैसा कि priyanka gandhi गुजरात पहुंची थी और वहीं न्याय पत्र को लेकर उनका साफ तौर पर कहना है कि लोगों में इसको लेकर उत्साह है और लोग यानी कि जनता इस बार कांग्रेस की सरकार बनाने जा रही है। वहीं आपको बता दें कि आज सुबह तेजस्वी यादव ने भी केंद्र सरकार पर यानी कि मोदी की सरकार पर निशाना साधा है। बेरोजगारी के मुद्दे को लेकर, रोजगार के मुद्दे को लेकर उन्होंने भी अपने ट्विटर एक्स पर ट्वीट करते हुए यह बताया है कि सबसे बड़ा मुद्दा रोजगार है, बेरोजगारी मुद्दा है, लेकिन इसके बावजूद भी केंद्र की सरकार यानी कि बीजेपी मोदी सरकार इन मुद्दों को हटाकर लगातार वह चुनाव प्रचार प्रसार कर रहे हैं, लेकिन इन मुद्दों को हटाकर और सारे मुद्दों पर बात हो रही है, लेकिन देश में जो सबसे बड़ा मुद्दा रोजगार है उसको लेकर कोई बात नहीं हो रही है।
और वहीं अब इसी को लेकर priyanka gandhi ने भी ट्वीट किया है और ट्वीट के माध्यम से उन्होंने बताया है कि अब न्याय पत्र की वजह से जो देश की जनता के साथ अन्याय हो रहा है, देश की जनता के साथ अब न्याय होगा, युवाओं को नौकरी मिलेगी, महिलाओं को उनका हक मिलेगा, जिसकी जितनी हिस्सेदारी है उसके आधार पर उनको उतनी हिस्सेदारी मिलेगी और महंगाई कम होगी, भ्रष्टाचार कम होगा। तो जैसा कि कुछ इस तरीके से आज priyanka gandhi ने ट्वीट किया है और वहीं उन्होंने अंतिम में यही लिखा है कि इस न्याय पत्र को लेकर लोगों में काफी उत्साह है और कांग्रेस की सरकार बनाने जा रही है, यानी कि जनता कांग्रेस की सरकार बनाने जा रही है, लेकिन अभी तो कुछ बोला नहीं जा सकता है, लेकिन जब चुनावी नतीजे सामने आएंगे उसके बाद ही सब कुछ पता चलेगा। बाकी इस खबर में बस इतना ही। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे First Bihar Jharkhand।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है मतलब? ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.